हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो यार कैसे हो आप सभी दोस्तों। अगर आप लोगों का रिची करेक्टर अनलॉक है, यानी आपके रिची भैया अभी लॉक है और आपको उनको करना है अनलॉक, तो आज का यह video आप लोगों के लिए ही है। आप लोग आज के इस video में जान पाएंगे कैसे यार हम लोग बहुत जल्दी से रिची भैया को जेल से छुड़ाएंगे। और आज के इस video में हम सभी मिशन को बहुत ही जल्दी से पूरा करने वाले हैं। दोस्तों अगर आप लोगों का रिची करेक्टर लॉक, लॉक है और या अनलॉक है तो यह video आप सभी दोस्तों को ज़रूर देखना चाहिए। और आज के इस video में आप लोग जान पाएंगे आप लोग कितना जल्दी यार इस गेम के अंदर मिशन को भी पूरा कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम लोग नॉर्मल सिचुएशन में इन सभी मिशन को पूरा करते हैं तो इन्हों 45 से 50 मिनट इनको पूरा करने में भैया लग ही जाते हैं। मगर आज के इस video में हम आपको मात्र 20 से 25 मिनट में कैसे सभी मिशन को पूरा करके दिखा देंगे। आज के इस video में बने रहिए। आज के इस video में आप लोग देख पाएंगे कैसे यह सभी मिशन बहुत जल्दी जल्दी से पूरे होते हैं। भैया पहला मिशन हमारा देखते हैं हमको क्रिल भैया क्या देंगे और वह मिशन क्या रहने वाला है तो रिची भैया को अनलॉक करने का। तो जल्दी जल्दी से इस ब्लू वाले घेरे के अंदर घुस जाते हैं। तो भैया हमको यार क्रिल भैया कह रहे हैं यार हमको उनकी गड्डी यार जो पुलिस स्टेशन के पीछे खड़ी है भैया वह हमको वहाँ से उठाकर लानी पड़ेगी। तो भैया चलो जल्दी जल्दी से हम लोग यार चलते हैं वहाँ पर जहाँ पर हमारे क्रिल भैया की एक गड्डी यार पड़ी हुई है। तो भैया उस गड्डी को वहाँ से लेते हैं और क्रिल भैया को जल्दी से दे देते हैं। ओ भाई मतलब ये क्या हुआ यार, यहाँ पर हमने एक फार्मूला कार मंगाई और कार सीधा हमारे ऊपर ही लैंड हो गई भैया। मतलब यार कार ने हमारा निकाल दिया कचूमर। तो यार चलो भैया हम लोग हो चुके हैं ठीक, तो जल्दी जल्दी से चलते हैं भैया वहाँ पर पुलिस स्टेशन के अंदर जहाँ पर हमारे क्रिल भैया की गड्डी खड़ी हुई है। भैया यह मिशन हमको क्रिल भैया ने दिया है तो इस मिशन को हमको जल्दी जल्दी से पूरा कर देना पड़ेगा भैया, जब ही हमको अगला मिशन मिलेगा। तो दोस्तों यार आज के इस video में आप लोग देख सकते हैं हमारे पास बहुत सारा पैसा है। तो यार अगर आप लोगों को भी इस गेम के अंदर बहुत सारा पैसा करना है तो हमने यार कल ही उसका video बनाया है, जाकर देखो। आप लोग इस गेम के अंदर एक लाख डॉलर फ्री में पा सकते हैं। दोस्तों उस video को पूरा देखिएगा और जब भी आप लोग उस video में बताए गए सभी स्टेप को फॉलो कर पाएंगे। तो भैया जाओ, जिसको ज़्यादा पैसे की ज़रूरत है इस गेम के अंदर वह वाला video भी देख लो। और यहाँ पर हमको यार क्रिल भैया की गड्डी मिल चुकी है और इस गड्डी को हम लोग जल्दी जल्दी से लेकर के चलते हैं भैया क्रिल भैया के पास और देखते हैं हमारा नेक्स्ट मिशन कौन सा होने वाला है। भैया चलो यार जल्दी जल्दी से हमको रिची भैया को छुड़ाना है तो जल्दी जल्दी से चलते हैं इस गड्डी को लेकर के क्रिल भैया के पास। तो भाई हम तो क्रिल भैया के घर की लोकेशन के बहुत ही ज़्यादा पास भी आ गए हैं। और चलो यार जल्दी जल्दी से अपनी गड्डी को खींच के लेकर चलते हैं। और भैया हमने नोज पर खींच डाली है गड्डी। आज के इस video में आप लोग देख, देखते रहना दोस्तों कैसे सभी मिशन कितना जल्दी से पूरा होते हैं। और भैया चलो जल्दी जल्दी से इस गड्डी को खींच के भी लेकर चलते हैं। ओ भाई मतलब गड्डी देखो यार कैसा हवाई जहाज बन गया था गड्डी का, तो कितना दूर हवा में उड़ते हुए आई। और जल्दी जल्दी से भैया उस गोल घेरे के अंदर चलते हैं और जल्दी जल्दी से अगला मिशन भी ले लेते हैं। और ये रहे हमारे करील भैया, जल्दी जल्दी से इस घेरे के अंदर घुस गए भैया। और करील भैया ने हमको यार अब लगाने दी है रेस, यानी करील भैया के साथ हमको लगानी है एक छोटी सी रेस। तो भैया यह होने वाली है दो मिनट से भी कम की। और जल्दी जल्दी से इस रेस को भी जीत लेते हैं भैया। फिर करील भैया हमको पाँच सौ डॉलर इनाम भी देंगे इस रेस को जीतने का। तो यार जल्दी जल्दी से भैया चलो जल्दी से अपनी गड्डी को खींच के भी लेकर चलते हैं। और भाई इस रेस को तो हमको जीतना ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि यार हमको रिची भैया को बहुत ही जल्दी अनलॉक करना है। तो यह रेस हमको जल्दी जल्दी से पूरी करनी पड़ेगी, यानी टाइम से पहले ही इस रेस को हमको पूरा करना पड़ेगा भैया, जब भी हम लोग इस गेम को जीत पाएंगे। तो यार यह रेस हमको जल्दी जल्दी से पूरी करनी पड़ेगी। और भैया अभी हमारे पास देखते हैं यार 84 सेकंड का टाइम बचा है, और मतलब एक बंदा भी फोड़ दिया। और भैया पुलिस का एक स्टार भी लग गया और रेस भी अभी आधे से भी ज़्यादा बची हुई है। तो यार इस रेस को पूरा करना पड़ेगा यार, खींच के लेकर चलते हैं भैया अपनी गड्डी को। और हमारी गड्डी यार 99 की स्पीड पर पहुंच गई थी भैया, गड्डी तो एकदम फर्स्ट क्लास चल रही है। करीब भैया के साथ रेस लगा कर तो मज़ा ही आ गया। और एक मिनट का टाइम बचा है यार, एक मिनट के अंदर हमको यह रेस फिनिश करनी पड़ेगी भैया, जब भी हम लोग इस रेस के अंदर जीत पाएंगे, वरना हम लोग हो जाएंगे आउट और मिशन हो जाएगा फैल। तो भैया लगता है यह मिशन फैल ही होने वाला है, मगर आज के इस मिशन को हम लोग फैल नहीं होने देंगे भैया, जल्दी जल्दी से लेकर के चलते हैं करील भैया की इस गड्डी को रेस के अंदर जीतने। तो यार चलो जल्दी जल्दी से। ओ भाई मतलब यार इतने टर्न लेने पड़ रहे हैं यार रेस में, देखो यार इतने टर्न होते हैं क्या यार। तो भाई हम लोग बहुत ही ज़्यादा नज़दीक हैं और थर्टी सेकंड का समय बचा है दोस्तों इस रेस को जीतने में। और जल्दी जल्दी से भैया इस रेस को अब तो और भी मज़ा आ जाएगा जीतने में, क्योंकि करील भैया का घर भी सामने ही आ चुका है और यहीं पर लगता है यह रेस भी पूरी हो जाएगी। तो यार अभी हमारे पास टाइम बचा और मिशन हो गया कंप्लीट भैया, हमने छोड़ दी करील भैया की गड्डी और जल्दी जल्दी से ले लेते हैं करील भैया से दूसरा मिशन। और करील भैया देखते हैं अगला मिशन कौन सा होने वाला। भाई हैकिंग डिवाइस को ढूंढने का है अगला मिशन। और यार देखते हैं हैकिंग डिवाइस हमको इस सिटी के अंदर कहाँ कहाँ मिल पाएंगे। तो भैया है उस लोकेशन पर जाने से पहले हम लोग मंगा लेते हैं एक चमचमाती हुई गड्डी, और वह आ चुकी है हमारी चमचमाती हुई गड्डी। और अब यहाँ पर हैकिंग डिवाइस की लोकेशन को भी सेलेक्ट करते हैं। तो लोकेशन को सेलेक्ट करने का यह फ़ायदा होगा, हम लोग वहाँ पर जल्दी से पहुँच जाएंगे। और यार चलो अब हमने उठा ली है अपनी फार्मूला कार और अब चलते हैं पहली हैकिंग डिवाइस की लोकेशन पर। और भैया हम लोग आ भी गए और यह रही हमारी पहली हैकिंग डिवाइस की लोकेशन। तो गड्डी को यहीं पर पार्क कर देते हैं और चलते हैं यार ऊपर रखी है हमारी हैकिंग डिवाइस। जल्दी से दरवाज़ा खोलते हैं और इसी घर के अंदर रखी है हमारी ऊपर हैकिंग डिवाइस। और ये रखी है दोस्तों हमारी हैकिंग डिवाइस और पहली हैकिंग डिवाइस हमने ले ली है। और अब चलते हैं जल्दी जल्दी से हम लोग दूसरी हैकिंग डिवाइस को लेने। और दूसरी हैकिंग डिवाइस अब आपको दिखाते हैं इस सिटी के अंदर किस जगह आपको मिलेगी। तो दूसरी हैकिंग डिवाइस रखी है पुलिस स्टेशन के अंदर, और पुलिस स्टेशन के अंदर हम लोग जल्दी से पहुंचकर वह हैकिंग डिवाइस ले लेते हैं और उसके बाद आपको बताएंगे तीसरी हैकिंग डिवाइस कहां पर मिलेगी। और ये आ गया हमारा पुलिस स्टेशन। तो जल्दी जल्दी से हम लोग अपनी गड्डी को यहीं पर खड़ा कर देते हैं और अब चलते हैं पुलिस स्टेशन के अंदर और ले लेते हैं यहाँ से दूसरी हैकिंग डिवाइस। और यह रही हमारी दूसरी हैकिंग डिवाइस और यह भी हमने ले ली दोस्तों। और अब चलते हैं तीसरी हैकिंग डिवाइस को देख लेते हैं। और भैया हमारी गड्डी यार कहाँ चली गई, मतलब कितना दूर चली गई है गड्डी यार। जल्दी जल्दी से भैया एक चीट कोड एक्टिवेट कर लेते हैं जिसका नाम है डूड बोल्ट। इसकी मदद से हम लोग अपनी गड्डी के पास जल्दी से पहुंच जाएंगे और हम लोग पहुंच भी गए। और अब देख लेते हैं तीसरी हैकिंग डिवाइस की लोकेशन। दोस्तों तीसरी हैकिंग डिवाइस की लोकेशन इस फैक्ट्री के अंदर है, वो मगर हम जाने वाले हैं एक बहुत ही शॉर्टकट रास्ते से, जिससे हम लोग और भी जल्दी से वहां पर पहुंच जाएंगे। क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग रोड से गए तो वहां पर हम लोग रोड से बहुत देर में पहुंच पाएंगे। यानी हम लोग अब जिस लोकेशन पर हमारी तीसरी हैकिंग डिवाइस है वह यार नदी के भी उस पार है। तो भैया हम जा रहे हैं एक बहुत ही बढ़िया रास्ते से, जो इसको कहते हैं शॉर्टकट, और यह शॉर्टकट रास्ता हमको जल्दी से वहाँ पर पहुँचा देगा। तो दोस्तों स्पीड भी यहाँ पर हमारी लगातार देखो यार कितनी बढ़ती जा रही है, मतलब इतनी स्पीड तो हम लोग रोड पर भी गड्डी को नहीं चला सकते। भैया 200 से भी ऊपर पहुँच गई थी स्पीड। और भैया उस लोकेशन पर हम लोग आ गए हैं यार जहां पर हमको मिलेगी हमारी तीसरी हैकिंग डिवाइस की लोकेशन। और मतलब भैया भूत बाबा के घर में हमारी गड्डी पलट गई। तो भैया यहाँ से तो यह गड्डी नहीं निकलेगी, मगर यहाँ पर भूत बाबा का एक जादुई झाड़ू पड़ा है। इस जादुई झाड़ू को लेकर के हम लोग जल्दी जल्दी से भैया तीसरी हैकिंग डिवाइस को ढूंढ लेते हैं और मिशन को कर देते हैं जल्दी से पूरा, क्योंकि भैया हमको यह सभी मिशन करने हैं जल्दी जल्दी से पूरे। आज के इस video में सभी मिशन आपको दिखाए जाएंगे दोस्तों। और यार चलो यार भैया मतलब तीसरी हैकिंग डिवाइस की लोकेशन कहाँ है यार, मतलब हैकिंग डिवाइस दिखाई नहीं दे रही दोस्तों। हैकिंग डिवाइस इन टैंक के उस तरफ रखी हुई है, तो उस तरफ ही हम लोग चलते हैं, क्योंकि दोस्तों यार हम लोग दूसरी तरफ लैंड हो गए हैं, तो हैकिंग डिवाइस हमको यहीं पर मिलेगी। और सामने है हमारी हैकिंग डिवाइस की लोकेशन, तो यह रही है भैया हमारी हैकिंग डिवाइस। और जल्दी जल्दी से इस अपनी जादुई झाड़ू को एक साइड में खड़ा करते हैं और इस हैकिंग डिवाइस को हम लोग जल्दी से ले लेते हैं। और तीसरा मिशन भी हमारा तीन हैकिंग डिवाइस को कलेक्ट करने वाला मिशन भी पूरा हो गया। और भैया अब हो चुकी है बहुत ही ज़्यादा रात, तो जल्दी जल्दी से इस जादुई झाड़ू को यहाँ से निकालते हैं और जल्दी से जाते हैं क्रिल भैया के पास और क्रिल भैया से अगला मिशन भी देख लेते हैं। अगला मिशन हमको क्रिल भैया क्या देने वाले हैं। तो यार क्रिल भैया के यह मिशन तो बड़े ही खतरनाक होते जा रहे हैं भैया। अब देखते हैं क्रिल भैया हमको कौन सा खतरनाक मिशन देंगे। दोस्तों या मतलब यार हल्के फुल्के काम करना हमको भी पसंद नहीं, तो इसलिए अब मिशन होना चाहिए तो यार तगड़ा ही होना चाहिए जिसको करके भी मज़ा आए। मतलब यार यह हैकिंग डिवाइस कोई मिशन वगैरह है क्या? तो यार चलो अब जल्दी जल्दी से देखते हैं करेल भैया हमको क्या थ्रिलिंग काम देते हैं। तो दोस्तों यार चलो हम लोग अब पहुंचने वाले हैं करेल भैया के पास, क्योंकि दोस्तों हमारी जो सिटी का पहला ब्रिज है जो हमको यार सिटी के अंदर एंटर करवाता है वह आ चुका है और उसी के ऊपर गड्डी चलाकर तो एकदम से मज़ा ही आ जाता है भैया। यहाँ की रोड एकदम से फर्स्ट क्लास है और करेल भैया का घर भी यहाँ पर आ चुका है। बातों ही बातों में हम लोग करेल भैया के घर पर भी पहुँच गए और ये भैया करेल भैया का घर तो छूट गया पीछे। और मतलब यार चलो अब इस जादुई झाड़ू को यहाँ से सीधा करते हैं और अब चलते हैं क्रिल भैया का घर ये रहा। तो यहाँ पर क्रिल भैया भी इस जादुई झाड़ू को देख करके चौंक जाएंगे। और भैया अब यहाँ से अगला मिशन भी क्रिल भैया से ले लेते हैं, देखते हैं वह अगला मिशन हमको क्या देते हैं। तो भैया क्रिल भैया हमको अगला मिशन देखते हैं क्या देने वाले हैं। तो भैया तीन हज़ार डॉलर का मिशन, तो यार तीन पैसे तो हमारे पास बहुत सारे पहले से ही हैं, तो जल्दी जल्दी से इस मिशन को भी यहीं पर पूरा कर लेते हैं। और भैया मतलब इस गोल घेरे के अंदर घुसकर हमने मिशन को कर दिया है पूरा। और अब देखते हैं भैया यह छोटा सा बैटरी वाला मिशन है। बैटरी हमको यहाँ पर मिलती है डूड मार्ट के अंदर और डूड मार्ट की लोकेशन हमने कर ली है सेलेक्ट। और अब चलते हैं डूड मार्ट की लोकेशन पर। तो भैया चलो यार इस जादुई झाड़ू को यहाँ पर सीधा कर देते हैं और डूड मार्ट के अंदर ही हमको हमारी वह मिलेगी यार बैटरी, जिसको चलाने की, जिसको क्रिल भैया चलाएंगे, जो हैकिंग डिवाइस को चलाएगी और उसी से हमारे रिची भैया अनलॉक होंगे। और यह भी मज़ेदार मिशन होगा यार, देखते हैं रिची भैया कैसे अनलॉक होंगे। और मतलब इसी डूड मार्ट के अंदर मिलती है हमको बैटरी और सीधा उसी के अंदर लैंड भी हुई है, तो भाई मज़ा ही आ गया। और जल्दी जल्दी से ये रखी हमारी बैटरी और मिशन हो गया हमारा कंप्लीट। और अब यहाँ पर चलते हैं जल्दी से भैया क्रिल भैया के पास। तो भैया एक गड्डी को और मंगा लेते हैं क्योंकि जादू झाड़ू पता नहीं यार कहाँ पर चली गई। और वो आ गई हमारी गड्डी और इस गड्डी के अंदर बैठते हैं क्योंकि क्रिल भैया का घर थोड़ा दूरी पर है। तो अब इस गड्डी को थोड़ा खींच के भी लेकर चलते हैं। यह गड्डी चलती है सुपर फास्ट और इस गड्डी को लेकर के चलते हैं जल्दी से क्रिल भैया के पास और देखते हैं क्रिल भैया हमको अगला मिशन क्या देते हैं। तो भैया हम लोग क्रिल भैया के पास आ गए और भैया मतलब गड्डी को कितने ज़बरदस्त तरीके से ठोका यार। और अब इस गोल घेरे के अंदर घुसकर अगला मिशन भी ले लेते हैं। तो भैया अब देखते हैं क्रिल भैया क्या मिशन देते हैं। और भैया अब की बार तो बहुत ही खतरनाक मिशन है यार, बीट the hey gang. यह मिशन लगता है कोई तगड़ा मिशन होने वाला है क्योंकि दोस्तों इसमें हमें किसी है गैंग को बीट करना है। तो भैया है गैंग मतलब यह कोई गैंग है और जिसको हमें बीट करना है। तो यार उन है गैंग वालों को बीट करने से पहले हम लोग चलते हैं यार वेपन शॉप के अंदर और वेपन शॉप से कोई बढ़िया सा हथियार खरीद लेते हैं। और भैया फिर यार हम लोग चलेंगे है गैंग वालों को बीट करने। और जल्दी जल्दी से हम लोग भैया आ चुके हैं इस वेपन शॉप के अंदर। और यह आठ हज़ार डॉलर की किलिंग मशीन जो सबसे ताकतवर दिख रही है, इसी को हम लोग जल्दी जल्दी से खरीद लेते हैं। भैया यह किलिंग मशीन बड़ी ही खतरनाक है, एक ही बार में मतलब पता नहीं पंद्रह या बीस गोली लगभग निकालती है। और भैया हमने किलिंग मशीन को खरीद लिया है और इसकी गोलियां भी अब यहाँ पर खरीद लेते हैं, क्योंकि यार जब गन खरीदी है तो गोलियां भी चाहिए ही चाहिए। और है गैंग वाले पता नहीं कितने होंगे, दस होंगे, बीस होंगे, पचास होंगे। तो भैया सभी को निपटाने के लिए हमने खरीद लिए चार हज़ार चार सौ गोलियां। तो भैया मज़ा ही आ गया, इतनी गोलियों से तो एक गांव को भून डालेंगे भैया। और जल्दी जल्दी से चलते हैं, अब हम लोग है गैंग वालों की लोकेशन देख लेते हैं। है गैंग वाले आपको मिलेंगे यार, मतलब हमको मिलेंगे इस जगह पर, इस फार्म के अंदर हमको है गैंग वाले मिलेंगे। और हमने वह लोकेशन सेलेक्ट कर ली, अब उस लोकेशन पर हम लोग जल्दी से पहुंच भी जाएंगे। और भैया चलो यार, लोकेशन हमारे इस झूले के पास ही है, तो जल्दी जल्दी से हम लोग चलते हैं है गैंग वालों की लोकेशन पर। और है गैंग वाले मतलब उधर रहते हैं जहाँ पर हमने लोकेशन चूज की थी। तो भैया अब चुपचाप से चलते हैं और देखते हैं यह है गैंग वाले कितने हैं और यह क्या कर रहे हैं यहाँ पर और इनको हमको बीट कैसे करना है। तो चुपचाप से देख लेते हैं पहले सारी चीज़ें, यह है गैंग वाले हैं कितने। और अपनी गाड़ी को यहीं पर चुपचाप से पार्क कर देते हैं। और अब देख लेते हैं भैया यह है गैंग वाले कहाँ पर छिपे हुए बैठे हैं। और भैया पहले यहाँ पर निकाल लेते हैं कुछ बम वगैरह, अगर है गैंग वालों ने हमारे ऊपर हमला किया तो हम उनके ऊपर यार ग्रेनेड फोड़ देंगे भैया। और जल्दी जल्दी से हमने वह ग्रेनेड फिर से निकाल लिया। मतलब यार पहले इनको नचा देते हैं, हमारे नाचने वाला बम छोड़ दिया, अब इनके ऊपर एक ग्रेनेड भी हमने फोड़ दिया। भैया आधे है गैंग वाले लगता है ख़त्म हो गए और आधे हमारे पीछे पड़ चुके हैं। तो भाई इस किलिंग मशीन को चलने में बहुत ही टाइम लग रहा है और किलिंग मशीन चल गई भैया, अब इन लोगों की खैर नहीं। और अब देखना यह कैसे पटकते हुए जाएंगे। और पुलिस भी आ गई भैया, पुलिस। और भैया पुलिस भी आज यहाँ बिना वजह के मारी जाएगी। तो यार पुलिस भी यहाँ पर हमारे हमको मारने के लिए आ चुकी है। और भैया इस पुलिस वाले को जल्दी जल्दी से फोड़ डालते हैं। तो भैया आज कोई नहीं बचेगा, आज है गैंग वालों हमारे बीच में जो भी आएगा तो वह सभी फिनिश हो जाएगा। और भैया मिशन हो गया हमारा कंप्लीट। तो भैया मज़ा आ गया सभी है गैंग वालों को मार कर। देखो मतलब यार कितनी लाशें बिछा डाली भैया एकदम से यार। और हम अपनी गड्डी के अंदर बैठ कर चलते हैं भैया करिल भैया के पास। और करिल भैया का घर तो पास में ही है, तो यार अब करिल भैया का घर पर हम लोग आ ही गए। मतलब यार देखो तो करिल भैया के घर के पास ही है गैंग वाले थे और इन्हीं है गैंग वालों से हमको पंगा लेना था और इनको फिनिश कर देना था। हमारा यह मिशन भी पूरा हो गया। और अब देखते हैं करिल भैया क्या कुछ करते हैं। तो भैया चलो यार अब देखो भैया मतलब करिल भैया ने क्या मिशन दिया भाई, मतलब रिची भैया का एक फ़ोटो लेके आना है और जल्दी जल्दी से करिल भैया को दिखा देना है और फिर हो जाएगा हमारा मिशन कंप्लीट। और दोस्तों यह तो बहुत ही आसान मिशन है और इसको लेकर के चलते हैं जल्दी जल्दी से भैया। यह गड्डी मतलब इसको निकालते हैं गड्डी को भाई, मतलब यह करिल भैया इस गड्डी को यहाँ पर नहीं निकलेगी यह गड्डी। और जल्दी से अपनी दूसरी गड्डी मंगा लेते हैं, क्योंकि देखो यार करिल भैया कैसे बैठे हुए चौड़े होकर उस गड्डी के ऊपर।
और दूसरी गड्डी हम लोगों ने जल्दी से मंगा लिया और इस गड्डी के अंदर बैठकर हम चलते हैं अब रिची भैया का एक फ़ोटो लेने के लिए। और रिची भैया हमारे जेल के अंदर बंद हैं, तो भैया करिल भैया को रिची भैया का फ़ोटो चाहिए और रिची भैया की जेल नंबर फ़ोटो चाहिए, यानी जेल के ऊपर जो नंबर है वह करिल भैया को चाहिए। भैया उस नंबर से ही करिल भैया हैकिंग डिवाइस को हैक कर पाएंगे, यानी जेल को हैक कर पाएंगे उस हैकिंग डिवाइस के द्वारा। भैया बैटरी लगाकर क्रिल भैया ने उस हैकिंग डिवाइस को चालू तो कर दिया है, मगर वह हैकिंग डिवाइस चालू होने के बाद जेल का नंबर मांग रही है, यानी हमने हमको क्रिल भैया ने जेल का नंबर देने के लिए भेजा है। तो जल्दी से हम लोग, ओ भाई मतलब एक गड्डी हमारी पहले भी खड़ी हुई यार, इस गड्डी को हम लोग पहले लेकर आए थे। और भैया चलो यार जल्दी जल्दी से हम लोग देख लेते हैं हमारे रिची भैया किस जगह पर बंद है। और भैया आज तो मतलब पुलिस स्टेशन के अंदर किलिंग मशीन चल रही है और आज देख लेते हैं वो बैठे हमारे रिची भैया। तो यार इनका एक फ़ोटो ले लेते हैं, चलो यार कैमरा निकाल लेते हैं और इनका एक फ़ोटो भी ले लेते हैं और मिशन को कर लेते हैं पूरा। भैया रिची भैया ज़रा फ्रेम में आ जाओ। और रिची भैया का एक सेल्फी हो चुकी है और अब इस सेल्फी को करिल भैया को भी भेज देते हैं। और भैया यह मिशन भी हमारा पूरा हो गया। तो अब यहाँ से निकलने भी भलाई, क्योंकि भैया यह पुलिस स्टेशन है यार, यहाँ से निकलने में ही भलाई है। तो भैया रास्ता ये रहा, मतलब हमारी दो गड्डी खड़ी थी यार बाहर, मतलब एक गड्डी को हम लोग पहले लेकर आए थे यार, जब हम लोग क्रिल भैया की गाड़ी लेने के लिए यहाँ पर आए थे, जो शुरुआत का मिशन था। तो भैया यह गड्डी यहीं पर खड़ी है, तब से इस गड्डी को कोई लेने ही नहीं आया यार। और अब भैया हम लोग क्रिल भैया के घर का रास्ता भी देख लेते हैं और जल्दी से इस गाड़ी को खींच के लेकर चलते हैं। मतलब भैया नदी के अंदर कैसे फंस गई गड्डी यार। हम चाहते हैं यह सभी मिशन जल्दी से पूरा हो जाए और यह गड्डी लगता है यह मिशन पूरा ही नहीं होने देगी यार। और करिल भैया का घर आ गया भैया, इस बिल्डिंग के पार ही हमारे करिल भैया का घर था यार, और वह घर वहीं पर है। और जल्दी से चलते हैं उसी घर के अंदर यार करिल भैया के पास, और करिल भैया से अगला मिशन भी ले लेते हैं। तो भाई ये आ गए हम लोग करिल भैया के पास। ओ भाई गड्डी कितना खतरनाक तरीके से गई यार। और जल्दी से हम लोग यो भाई मतलब हम तो यार किसी गलत घर में घुस आए और करिल भैया का घर तो वो रहा यार पीछे। तो भैया वहीं पर चलते हैं और अगला मिशन भी ले लेते हैं, देखते हैं यार करिल भैया क्या मिशन देते हैं। तो भाई अब हम लोगों ने वह हैकिंग डिवाइस की बैटरी वगैरह जो सब चीज़ यार करिल भैया को दे दी और फोटो भी लाकर दे दिया। ओ भाई अब कौन सा मिशन है यार, तीन सवारियों को छोड़ने वाला मिशन। तो भैया यह भी बड़ा ही मिशन मज़ेदार होने वाला है यार। और जल्दी से भाई इस सवारी को बिठा लेते हैं और देखते हैं यार इसको हमको कहाँ ले जाना है। भैया तीर का निशान हमको जिधर ले जाएगा हम लोग उधर ही इस सवारी को लेके जाएंगे। और भैया उस इस, इस सवारी को तीर के लोकेशन के निशान के पार ही ले जाना पड़ेगा। तो भैया यह रही हमारी लोकेशन और जल्दी से इसको रीच कर लेते हैं भैया, वरना अगर यहाँ पर रीच नहीं हो पाई थी तो यार हमारे डॉलर कट जाते यार, यानी दोस्तों हमारे पैसे नेगेटिव हो जाते। और भैया अब सवारी को हमने टाइम पर पहुंचा दिया है, तो इस सवारी को पहुंचाने का हमको बाईस डॉलर भी मिला है। तो भाई मज़ा आ गया, यह काम तो बड़ा ही ज़बरदस्त है यार। मिशन का मिशन पूरा हो जाएगा और यह काम भी पूरा हो जाएगा यार। और भैया पैसा तो पहले से ही हमारे पास बहुत है, मगर यह मिशन करने के लिए हमको पैसा भी कमाने को मिल रहा है। तो यार मिशन इसलिए मज़ेदार हो गया। और इस सवारी को भैया पहुंचाना है सामने, जिधर हमको तीर का निशान लेके जाएगा भैया। इस तीर के निशान को फॉलो करते हुए हम लोग अपनी सवारी को लोकेशन पर पहुंचा देंगे। और सवारी को यार बिल्डिंग के पार जाना है, तो भाई बिल्डिंग के पार ही इस सवारी को लेके चलते हैं। और भाई हमने इस सवारी को पहुंचा दिया, तो भाई मज़ा ही आ गया। देखो यार कितना जल्दी हम लोग सवारियों को पहुंचा रहे हैं। और तीसरी सवारी भी यहीं पर खड़ी है, तो यह भी हमारी गड्डी के अंदर बैठ चुकी है। तो भैया अब तो मज़ा ही आ जाएगा। इन तीनों सवारियों को पहुंचाने के बाद हमारा मिशन हो जाएगा पूरा और जल्दी से रिची भैया हो जाएंगे अनलॉक। और भैया चलो यार हम लोग तीर के निशान को फॉलो करते हुए भैया यह सवारी तो कोई लंबे टूर की लग रही है भैया, इस सवारी को जाना है लंबे टूर पर। तो भैया इस सवारी को हमको इस घर के पार लेकर जाना पड़ेगा। और सामने इसकी लोकेशन हमको दिखाई दे गई है, तो इस लोकेशन पर ही हमको इस सवारी को ड्रॉप करना पड़ेगा। तो भैया हमने सवारी को कर दिया है ड्रॉप। और भैया देखते हैं सवारी अब हमको कितना माल मसाला देगी। तो यार सवारी जा चुकी है और हमको उसने बहुत सारा पैसा, यानी भैया बहुत मज़ेदार हो गया यह मिशन, तो बहुत पैसा दे के गई लास्ट वाली सवारी तो। और भाई यह सवारी ज़बरदस्ती बैठ गई, मतलब मिशन तो हो गया हमारा पूरा। और भैया यह सवारी बैठ गई ज़बरदस्ती। तो भैया इस सवारी को हम लोग लेकर चलते हैं करील भैया के घर पर ही, क्योंकि यार हम लोगों को वहीं पर अगला मिशन मिलेगा। तो दो चार डॉलर अगर कम भी होंगे तो कोई बात नहीं यार, दस बीस डॉलर कम हो जाएंगे इस सवारी को अगर हमने टाइम पर ना पहुंचा पाए। मगर कोई बात नहीं दोस्तों, दस बीस डॉलर की कोई बड़ी बात नहीं, टाइम सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसलिए हम लोग इस सवारी को लेकर के चलते हैं करील भैया के घर पर और वहीं पर इस सवारी को छोड़ देंगे भैया, वहीं पर को ड्रॉप कर देंगे। तो भाई हम लोग जल्दी से लेकर के, ओ भाई मतलब यार करील भैया के घर का रास्ता इधर से है, तो भाई इधर से ही हम लोग जल्दी से पहुँच जाएंगे। और सामने वह करील भैया के घर की बिल्डिंग दिखाई दे गई, जो करील भैया के घर के सामने खड़ी है। और भैया इस सवारी का टाइम हो चुका है पूरा, तो यह सवारी अब हमसे पैसे लेकर जाएगी। तो यार देखते हैं यह सवारी कितना पैसा लेगी। तो भाई इसे सैंतालीस डॉलर देने पड़े, तो भाई महंगी पड़ गई सवारी तो यार, इतना कमाया नहीं जितना देना पड़ गया। और भैया चलो यार करील भैया के पास भी हम लोग आ गए और नेक्स्ट मिशन भी यहाँ ले लेते हैं करील भैया से, कौन सा हमको लगता है देंगे करील भैया मिशन। वो भाई मतलब कितना ज़बरदस्त तरीके से पार्क हुई यार गड्डी, देखो तो यार इतना ज़बरदस्त तरीके से तो यार कभी भी पार्क नहीं होती। और आज देखो कैसे पार्क हो गई, मतलब मज़ा ही आ गया। ओ भाई ये रहे करील भैया और ये इस गोल घेरे के अंदर घुस गए। और नेक्स्ट मिशन देखते हैं भाई करील भैया ने हैकिंग डिवाइस को हैक करना शुरू कर दिया है। और अब देखते हैं करील भैया क्या करते हैं। तो भाई लग, रिची का फोटो भी यहाँ पर दिखाया जा रहा है। और अब लगता है हमारे रिची भैया भी जेल से छूटने वाले हैं, यानी जेल को रिची करील भैया करने वाले हैं हैक। और यह रिची भैया रहे, देखो यार कैसे भैया खतरनाक लुक में लग रहे हैं भैया रिची भैया।
और रिची क्रिल भैया ने जेल को हैक कर लिया। भैया जेल का दरवाज़ा टूट चुका है और हमारे रिची भैया हो चुके हैं जेल से फ्री। तो भाई रिची क्रिल की खुशी देखने लायक है और जैक का डांस भी देखने लायक है। तो भाई रिची भैया हमारे जेल से छूट गए। तो भैया इसी बात पे video को कर दीजिए लाइक और जल्दी से हम स्विच टू रिची पर क्लिक कर देते हैं और देखते हैं हमारे रिची भैया कहाँ पर हैं। और रिची भैया की लोकेशन अब हमको दिखाई जाएगी, यानी रिची भैया की लोकेशन पर हमको लेके जाया जा रहा है। और रिची भैया अभी भी जेल के अंदर बंद है यार, जेल से भागे नहीं है। तो यार रिची भैया को यहाँ से लेकर के भागना पड़ेगा। तो डूड बोल्ट चिट को जल्दी से हम लोग एक्टिवेट कर लेते हैं, जिसकी मदद से हम लोग जल्दी से यहाँ से भाग पाएंगे। और भैया हम लोग भाग लिए हैं और यानी रिची भैया को हम लोग लेके यहाँ से भाग लिए। और भैया अब इसको लेकर चलते हैं किसी सुरक्षित स्थान पर जहाँ पर यह महफूज रहे यार। और भैया इसको लेके चलते हैं भैया वहाँ पर जो फैक्ट्री है उन फैक्ट्री के पार इसको रिची को लेकर के चलते हैं। वहीं पर यह पुलिस के फाइव स्टार लेवल की पुलिस है भैया, इस पुलिस को हटने में भी टाइम लगेगा, तो इसलिए इसको वहीं पर ज़्यादा दूर लेके चलते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा पुलिस की लोकेशन से दूर जाते हैं भैया फाइव स्टार लेवल की हो या थ्री स्टार लेवल की, धीरे धीरे कम होना शुरू ही हो जाती है। और भैया पुलिस अभी भी पूरे दमदार एक्शन में लग रही है भैया। भैया यह वांटेड लेवल हमको पार करना पड़ेगा जब ही हम लोग रिची के घर पर जा पाएंगे। यानी दोस्तों हमारा यह लेवल स्केपिंग होने लगा है, पुलिस के फाइव स्टार लेवल हम हमारे ऊपर से हटने लगे हैं। तो भैया जब हम लोगों का यह मिशन पूरा हो जाएगा फिर हम लोगों को यार क्रिल के यानी रिची भैया के घर पर जाना पड़ेगा और रिची भैया के घर पर जाने के बाद ही यह मिशन पूरा हो पाएगा। अगर आप लोगों ने इतना मिशन कर दिया और आगे का मिशन नहीं किया तो भैया आपके रिची भैया अनलॉक नहीं होंगे और फिर से आपको सभी मिशन को दोबारा से पूरा करना पड़ेगा। तो भैया यह video पूरा देखते रहिए। आज के इस video में आपको पता लगेगा कैसे आप लोग रिची भैया को गेम के अंदर ला सकते हैं। और अभी आप लोग देखते रहना हम लोग कैसे रिची भैया को गेम के अंदर लाएंगे। और गेम के अंदर अभी भी रिची भैया तो आ चुके हैं, मगर अगर यहाँ पर लाकर आपने गेम को काट दिया तो रिची भैया आगे आपके गेम के अंदर नहीं आ पाएंगे। और चलो भाई अब हम लोग यहाँ पर एक और गड्डी मंगा लेते हैं, क्योंकि भैया हमारी गड्डी यार पानी के अंदर गिर चुकी है। और रिची भैया को इस गड्डी के अंदर बिठाते हैं और लेकर के चलते हैं रिची भैया के घर पर, क्योंकि भैया घर पर जाने के बाद ही यह मिशन पूरा हो पाएगा। और वहाँ पर क्रिल भैया हैं और जैक भैया है जो हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। भैया हमारे लिए पार्टी रखी हुई है उन्होंने जेल से छूटने की खुशी में, और उसी पार्टी में हमको अभी जाना है और अटेंड होना है रिची के घर पर। और भाई हम लोग सिटी के अंदर आ भी गए। देखो मतलब भाई कितने ज़बरदस्त तरीके से स्पाइडरमैन बनते हुए हमारी गड्डी आ चुकी है सिटी के अंदर। और रिची भैया की लोकेशन भी अब बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आ गई है। और रिची भैया की लोकेशन इधर ही है हमारे पास, और वह सामने रहे रिची भैया के घर की लोकेशन। तो भाई हम लोग रिची भैया के घर पर भी आ गए और जल्दी से देख लेते हैं जैक और क्रिल भैया कहाँ पर हैं। तो भाई इस गड्डी को यहीं पर पार्क कर देते हैं और लोकेशन हमने डेस्टिनेशन कर दी, यानी डेस्टिनेशन हमने रीच कर लिया है। और अब भैया इस गड्डी को यहाँ पर छोड़ देते हैं और चलती से चलते हैं इस घेरे के अंदर।
और अब आ गए भैया रिची भैया भी आ गए और जैक भैया भी आ गए और क्रिल भैया भी इस गेम के अंदर आ चुके हैं। और पांचों का डांस देखने लायक है, यानी क्रिल भैया के दो चेले भी यहाँ पर डांस कर रहे हैं। तो भैया रिची भैया हो चुके हैं अनलॉक। तो दोस्तों आज का ये video आप लोगों को अच्छा लगा हो तो video को कर दीजिए लाइक, ज़्यादा ही अच्छा लगा हो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो यार अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको dude theft wars game की मज़ेदार टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में जानकारी दी जाती है। तो भैया अगर आप लोगों को अनलिमिटेड पैसा करना है इस गेम के अंदर तो उसके video हमने ऑलरेडी बना रखे हैं। कई तरीके हैं जिनकी मदद से आप इस गेम के अंदर बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस video में इतना ही, आशा करते हैं video आपको अच्छा लगा होगा। जय हिंद, वंदे मातरम।